मोहम्मद रफ़ी साहब जितने महान कलाकार थे, उतने ही महान इंसान भी थे। उनकी दरियादिली के यूँ तो अनेकों किस्से हैं, लेकिन कुछ किस्से ऐसे हैं जो दिल को छू जाते हैं। आज हम आपको रफ़ी साहब के बारे में ऐसा ही एक किस्सा बताने जा रहे हैं। यह किस्सा उनके ड्राइवर सुल्तान से जुड़ा है। मोहम्मद रफ़ी साहब को अपने इस वफादार ड्राइवर को नौकरी से निकालना पड़ा था, लेकिन इसके बाद सुल्तान की ज़िंदगी हमेशा हमेशा के लिए बदल गई थी। आइए जानते हैं इसका दिलचस्प वजह। असल में रफ़ी साहब को गाड़ी का शौक़ चढ़ा और उन्होंने अमेरिका से महंगी इम्पाला कार खरीद लाए। उस वक़्त हिंदुस्तान में कुछ ही लोगों के पास वैसी कार हुआ करती थी, लेकिन उस नई कार को लेकर एक परेशानी थी। दरअसल ये लेफ़्ट हैंड ड्राइवर कार थी और रफ़ी साहब के ड्राइवर सुल्तान को इस तरह के गाड़ी चलाना आता नहीं था, क्योंकि सुल्तान राइट हैंड ड्राइवर हुआ करते थे। उन्होंने लेफ़्ट हैंड ड्राइव करने की कोशिश की, लेकिन वह कर नहीं पाए। लोगों ने रफ़ी साहब को सलाह दी कि सुल्तान गाड़ी नहीं चला पा रहे हैं, इसलिए किसी और ड्राइवर को काम पर रख लेना चाहिए। इसके बाद एक ऐसा ड्राइवर ढूंढना था जो लेफ़्ट हैंड ड्राइव कर सके। कुछ दिन की खोजबीन के बाद रफ़ी साहब को दो तीन अच्छे ड्राइवर मिल गए, लेकिन रफ़ी साहब को सुल्तान की चिंता सताने लगी। रफ़ी साहब इस बात से परेशान थे कि अगर वह सुल्तान को नौकरी से निकाल देंगे तो वह अपने घर का गुजारा कैसे करेगा। उसके बीवी बच्चे भूखे पेट सोने को मजबूर हो जाएंगे। दूसरी तरफ इस बात से सुल्तान भी बेहद दुखी थे। घर वालों ने रफ़ी साहब को समझाने की कोशिश की कि सुल्तान का कहीं और काम मिल जाएगा, आप इतना परेशान ना हो। हालांकि वह सभी की बात सुन रहे थे, लेकिन उनका दिल नहीं मान रहा था। आखिरकार रफ़ी साहब ने अपने दिल की सुनने का फैसला किया और एक चौंकाने वाला कदम उठाया। रफ़ी साहब ने उस दौर में सत्तर हज़ार रुपये खर्च करके एक नई टैक्सी खरीदी और वह टैक्सी उन्होंने अपने ड्राइवर सुल्तान को गिफ्ट कर दी, ताकि वह नौकरी से निकल जाने के बावजूद अपने परिवार का पेट पाल सके और बेरोजगारी की ज़िंदगी नहीं जिए। इस तरह रफ़ी साहब ने सुल्तान की ज़िंदगी की गाड़ी को रफ्तार दी। ऐसे कई और किस्से प्रचलित हैं जो रफ़ी साहब की नेक दिली को बयान करते हैं। एक किस्सा खुद उनके बेटे शाहिद रफ़ी ने उनके इंतकाल के बाद बताया था। रफ़ी साहब को गुज़रे छः महीने हुए थे, तब उनके घर पर एक फ़कीर आया और कहने लगा कि मुझे साहब से मिलना है।
जब उसे पता चला कि रफ़ी साहब नहीं रहे, तब वो बोला कि तभी सोचूं मेरे पास पैसे आने क्यों बंद हो गया। रफ़ी साहब के ऐसे ही तमाम किस्से हैं जो यह साबित करते हैं कि वह सिर्फ बड़े गायक ही नहीं थे, बल्कि बेहतरीन इंसान भी थे। उनकी मखमली आवाज़ के पीछे एक नेक दिल और संवेदनशील इंसान भी था। रफ़ी साहब की दरियादिली के यह किस्सा सुन के आप लोगों को ज़रूर अच्छा लगा होगा। साथ ही साथ उनके घर में रखा हुआ उनकी तमाम यादें देखकर बहुत ही अच्छा लगा होगा। प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हम लोग फिर मिलेंगे एक नए किस्से के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू।